How to fix fingerprint lock problem in any Realme series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि Fingerprint Lock Problem को आप कैसे फिक्स कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है, ठीक है, आपको अनलॉक करते वक्त, ठीक है, फ़ोन अनलॉक करते वक्त दिक्कतें हो सकती है, क्योंकि हम फिंगरप्रिंट के मदद से फ़ोन को एक ही बार में अनलॉक कर सकते हैं। अगर Fingerprint Lock काम नहीं करते तो आपके जो डिवाइस है वो अनलॉक्ड नहीं हो पाएगा, ठीक है, बाय जस्ट वन टेप। तो आपको कैसे करके वही फिक्स करना है, इस वीडियो पे मैं आपको कुछ सॉल्यूशंस बताऊंगा, उसको फॉलो करते हुए आप जो है प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो यहाँ पर शुरू करते हैं और देखते हैं इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो सेंसर है, ठीक है, वो साफ़ होना चाहिए। अगर पसीना या फिर कोई पानी जैसा लिक्विड चीज़ लग जाते है उसमें, ठीक है, तो आपको पोंछ के जो है उसमें फिंगरप्रिंट ऐड करना है। और आपका जो फिंगरप्रिंट है वो भी वेट नहीं होना चाहिए, ठीक है, साफ़ होना चाहिए, डर्टी नहीं होना चाहिए आपका फिंगर। और उसको आप जो है एक बार रिट्राई करके देखिए, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं ये सब करने के बाद तो ठीक है, अगर नहीं हो पाते तो मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करके रिट्राई करें। अगर रिस्टार्ट के बाद भी नहीं हो रहा है तो मोबाइल सेटिंग पर जाए, फिंगरप्रिंट फेस एंड पासवर्ड को ओपन करें, फिंगरप्रिंट आपको री एड करना होगा, ठीक है। आपका जो फिंगरप्रिंट है उसको डिलीट कर दीजिए। डिलीट करने के लिए आपको यहाँ जो बटन दिखाई दे रहा है डिलीट का, उसमें क्लिक करके आप डिलीट कर सकते हो और फिंगरप्रिंट को दोबारा से री एड करके देखिए। तो कई बार इस तरीके से फिक्स्ड हो जाते हैं प्रॉब्लम। अच्छी तरीके से आप रीट, आ, जो है फिंगरप्रिंट, फिंगरप्रिंट को ऐड कीजिए, ठीक है। बाय एनी चांस आपने ये सब करके देखा फिर भी प्रॉब्लम आते हैं तो दोस्तों आपके पास एक और ऑप्शन है, वो है सॉफ्टवेयर अपडेट, ठीक है। कई बार सॉफ्टवेयर अपडेट अच्छे से नहीं होने की वजह से आपका जो सेंसर है उसमें प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो आपको क्या करना है, सॉफ्टवेयर अपडेट पर जाना है और यहाँ पर आपको अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो जाके सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। उसके बाद Fingerprint Lock Problem यहाँ पर फिक्स्ड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। काफ़ी दिक्कतें आपको नहीं होगा। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.